कल के भारी उतार चढ़ाव भरे सेशन के बाद आज फिर से दुनिया भर के बाजारों से है बेहद कमजोरी के संकेत। 100 पॉइंट से ज्यादा की कमजोरी के साथ शुरुआत के संकेत आज भारतीय बाजारों में एसजीएक्स Nifty से। लेकिन कल ही की तरह क्या बाजार रिवर्सल देंगे और कमजोर शुरुआत होने के बाद क्या आएगी रिकवरी, ये है बड़ा सवाल। लेंगे जवाब share bazaar live में। आप सबका स्वागत है, नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi.
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। जानेंगे अनिल सर से कि आज की स्ट्रैटेजी किस तरह से बनानी है, जो ग्लोबल संकेत है वहां से क्या समझना है, एंड ऑफ कोर्स लिस्टिंग और आईपीओ पर तो सर आपकी राय लेनी ही है, तो बताएं आज के ट्रिगर्स क्या हैं।
जी 24 घंटे नहीं लगते दीप मूड माहौल बदलने में।
हाँ बिल्कुल,
कल इसी वक्त यही तरह सेंचुरी और एक सौ, सवा सौ, डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर खुलने के संकेत थे।
एब्सोल्युटली,
आज अब देखिए धीमे धीमे ये संकेत और कमजोरी के बढ़ते दिख रहे हैं।
बिल्कुल
अब एसजीएक्स Nifty सत्रह तीन सौ पर तोड़ता हुआ नजर आ रहा है, लगभग पौने दो सौ अंक नीचे।
जी।
आइए पहले आज के ट्रिगर्स पर डाल लेते हैं नजर। अमेरिकी बाजार दिन के निचले स्तरों पर जाकर बंद हुए, एक बीच में हल्की रिकवरी के संकेत आए भी, लेकिन आखिरी पंद्रह मिनटों में अमेरिकी बाजार और तेजी से गिरे। डाउ को देखकर ज़्यादा डर नहीं लगेगा। नैस्डैक देखेंगे तो सवा दो सौ अंकों की तेज़ गिरावट वहां पर होती हुई दिखी है। तो ये आपके लिए अमेरिकी बाजारों का और ग्लोबल मार्केट्स का कमज़ोर हाल। आनंद wealth की आज लिस्टिंग होने जा रही है और वहीं डाटा पैटर्न्स का एक आईपीओ आज खुलने भी जा रहा है। तो प्राइमरी प्राइमरी मार्केट में दो एक्शन है जिन पर नजर रखेंगे। आईटीसी आज अपना पहला एनालिस्ट और इन्वेस्टर डे मनाने जा रहा है। देखते हैं वाकई में इन्वेस्टर्स और एनालिस्ट के लिए जिन्हें काफ़ी उम्मीदें हैं आईटीसी से लंबे समय से, आ, कुछ खास अच्छा बेहतर मतलब कुछ ऐसा निकल कर आता है या नहीं जो आईटीसी के लिए मूड माहौल को बदल दे। इसके अलावा महंगाई दर तीन महीनों की ऊंचाइयों पर पहुंची है, पाँच परसेंट के आसपास पहुंचते हुए दिख रही, तो इन्फ्लेशन के डेटा भी थोड़े बढ़कर आए हैं। ये भी एक मैक्रो फैक्टर, उम्मीद तो थी लेकिन अच्छे संकेत बिल्कुल भी नहीं है।
तीन महीने ही तो है सर, चालीस साल तो यूएस में चल रहा है, तीन महीने तो चलेगा।
<laughs> यूएस में तो चालीस साल की ऊंचाइयों पर है, बराबर,
और ऑलमोस्ट दो परसेंट का फर्क है सर हमारे इन्फ्लेशन और उनके इन्फ्लेशन में,
एब्सोल्युटली। और फिर भी वहाँ पर इतनी चिंताएं नहीं जितनी हमारे यहाँ चिंताएं, राइट।
वहां पर इतनी चिंता नहीं, हमारे यहाँ चिंता है। अब थोड़ा ये ग्लोबल मार्केट्स और आज की वीकनेस मैं समझना चाहूंगा सर, पर उससे पहले एक बार जरा ये समझाएं कल क्या हुआ। जैसे आप कह रहे थे चौबीस घंटे में मूड माहौल इतना बदल गया, लग रहा था एक बार कि शायद आज ट्रेंड बदलने के संकेत भी बाजार दे सकता है, न्यूट्रल से पॉजिटिव, बट जो सेकंड हाफ में एक्शन हुआ, एक डेढ़ बजे से बजे से जो बिकवाली शुरू हुई वो रुकी नहीं और डेज लो पर कल जो हम बंद हुए, ये क्या था सर?
फ्रेंकली दीप, अगर आप मुझे ऑनेस्टली पूछेंगे तो मैं ये एक्सेप्ट करना चाहता हूँ कि कल आ, मैंने सोचा नहीं था कि इतना तेज़ी से हम गिरेंगे।
जी।
लगातार दो दिन से मैं कोशिश कर रहा था कि गैप से खुलने पर नहीं लेना है, गैप से खुलने पर नहीं लेना है, लेकिन कल वो सावधानी वाला था, लेकिन बिल्कुल नहीं लेना है या वहाँ से घूम जाएगा और घूमेगा तो इतना कि 300 पॉइंट ऊपर से निकल जाए, कम से कम मेरी एक्सपेक्टेशन में नहीं था।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
एफ I S की बिकवाली के आंकड़े थे, समझ में आ रहा था।
हम्म।
सत्रह पाँच सौ के ऊपर लगातार तीन दिनों तक लगभग उसके आसपास बंद देना एक अच्छा संकेत दे भी रहा था।
जी।
और दूसरी बात है कि थोड़ा बाजार हल्के होकर आए भी थे, लेकिन उसके बावजूद कल जो तेज़ बिकवाली हुई ये एकदम मतलब क्या कहना चाहिए कि जब आप एक्सपेक्ट करते हो और कमजोरी हो जाए तब उतनी तकलीफ नहीं होती।
हम्म। जी। हाँ, सही बात है।
जब आप एक्सपेक्ट ना करो और तब कमजोरी हो जाए तो ऐसा लगता है कि ये अचानक से कहाँ से आ गया।
बिल्कुल।
तो कुछ हद तक आउट ऑफ सिलेबस था कल।
जी।
आ, और और सबसे बड़ी बात यह कि अब आप कल का चार्ट देखिए, ज़्यादा मौका मिला नहीं लोगों को सोचने का।
जी। हाँ, बिल्कुल।
या आप देखिए मिड सेशन में, और आमतौर पर देखिए एक और चीज़ मैं बताऊं आपको मार्केट में टाइमिंग के लिहाज से भी, अगर पहले एक डेढ़ घंटे में और आखिरी एक डेढ़ घंटे में बड़ा मूव आता है तो वो सबकी नज़र में होता है।
हाँ। हम्म। हम्म। जी।
होता है क्या है, सुबह दस साढ़े दस ग्यारह बजे सब लोग फ्री हो जाते हैं, हाँ वॉल्यूम्स कम हो जाते हैं, इधर उधर अपने दूसरे कामों में लग गए, कुछ भी हो गया।
वॉल्यूम्स कम हो जाते हैं। हम्म। बिल्कुल।
हम भी मार्केट को उतना closely minute to minute track नहीं करते जितना शो के दौरान करते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
सिमिलर, क्योंकि वॉल्यूम्स कम होते हैं, एक बार सेटल हो गए, अब अनलेस की कोई खबर आ जाए।
हम्म।
अच्छा, कल मिड सेशन में जो गिरावट हुई वहाँ कोई खबर नहीं थी, अचानक से तेज बिकवाली, कल का चार्ट ही रखिए, अचानक से तेज बिकवाली हुई और उस तेज बिकवाली में आप देखिए बाजार जोर से गिरा।
कुछ नहीं था, कुछ नहीं था। हम्म। हम्म। जी।
तो जिस लेवल से एकदम से गिरा है वो अनएक्सपेक्टेड था लोगों के लिए, और अनएक्सपेक्टेड मार्केट में आपके लिए या तो अगर आपने स्टॉप लॉसेस रखें तब तो ठीक, और आमतौर पर इस तरह के स्टेबल और मजबूत मार्केट में लोग स्टॉप लॉस कम रखते हैं।
हम्म। जी। जी। हम्म। कम रखते हैं।
तो मुझे लगता है कल काफ़ी नुकसान हुआ है।
जी।
अब कल नुकसान होने के बाद तीन बीस पर जब आप बात कर रहे थे, तीन बीस में मैं कॉन्फिडेंट नहीं था पोजीशन को लेकर, राइट।
जी। हाँ।
मैं इसलिए कह रहा था कि मुझे एक बड़ा गैप अप या गैप डाउन दिख रहा है।
जी।
अब वो किस तरफ होगा पता नहीं, क्योंकि जिस लेवल पर बाजार बंद हुआ है उसको देखकर मुझे कंफर्ट नहीं आ रहा है कि गैप से ऊपर खुलेंगे या गैप से नीचे खुलेंगे।
एब्सोल्युटली। पता नहीं होता। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
और कल हम यही बात कर रहे थे कि डाउ फ्यूचर सौ ऊपर लेकिन दो दिनों से बढ़ा है, क्या भरोसा कि डाउ गिर जाए, और एग्जैक्टली वही हुआ।
एब्सोल्युटली।
तो कल इस कल का जो जिस लेवल पर बंद हुए उसके बाद एक गैप से ऊपर या नीचे खुलना लाजमी था।
बिल्कुल वही हुआ। हम्म। लाजमी था।
अब वो मार्केट ने डिसाइड किया कि नीचे खुलेंगे, तो अब क्या कर सकते हैं।
हम्म। कुछ नहीं।
सो अब पॉइंट यही है कि अब आपको अहम सपोर्ट रेंज पर फोकस करना है, जहां पर आप सपोर्ट लेंगे। रुकावट का तो हमें पता ही है। फाइनली जिस चीज़ की उम्मीद थी और जो मैं सोचा था कि दीप ट्रेंड में बदलाव मैं तब करूंगा जब सत्रह छः सौ के ऊपर बंद होता दिखे, अनफॉर्चुनेटली सत्रह छः सौ को कल पार किया, थोड़ी देर रहे भी, लेकिन बंद तो बहुत दूर हो गया अब सत्रह छः सौ तो, तो वो ट्रेंड में जो बदलाव के लिए सत्रह छः सौ का लेवल हमने सोच के रखा था वो लेवल तो एटलीस्ट सही था, वो हुआ नहीं और अब होने में मुश्किल भी होगी हंड्रेड परसेंट।
हम्म। जी। हम्म। अब मुश्किल होगी। कल मौका था, वो मौका हाथ से निकल गया।
हाँ, मौका आ सका, मतलब कल करना होता तो सी अगर मार्केट को तेजी करनी होती और एक रेंज के बाहर निकलकर और ऊपर की तरफ जाना होता हफ्ते की शुरुआत में, कल जैसे ग्लोबल मार्केट्स की मजबूती में बहुत बढ़िया था।
हम्म।
एटलीस्ट कल का सेशन अगर आप है ना सत्रह छः सौ के आसपास बंद भी हो जाते ना तो आपके रिस्क वापस नीचे की सत्रह एक सौ पचास की नहीं बनती, फिर सत्रह चार सौ की ही बनती, झटका भी लगता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन कल की क्लोजिंग आपकी ऐसी हुई कि जहां पर आपके लिए नीचे की सत्रह एक सौ पचास दो सौ की रिस्क खुल जाती है।
हम्म।
सो ये थोड़ा सा कल मतलब एक अनएक्सपेक्टेड झटका लगा है, ये कह सकते हैं।
अनएक्सपेक्टेड झटका लगा। ठीक है सर, तो इस झटके का आज क्या प्रभाव होगा ये आपसे जानना है, बट आ, साथ में ये जो ग्लोबल संकेत आए ये भी देख लें। कल वैसे हम क्लोज हुए तो डाउ फ्यूचर 100 पॉइंट ऊपर थे, यूरोप पॉजिटिव था, बट एक तो यूके में ओमिक्रॉन की पहली डेथ आई है, आधे नए मामले जो यूके में आ रहे हैं वो अब ओमिक्रॉन के, तो थोड़ा वहां से चिंता है। और ये जो फेड की बैठक शुरू हो रही है, कैसे देखें इसे?
देखिए, दो चीज़ें थी।
जी।
पहली चीज़ तो ये ओमिक्रॉन का पहला डेथ और ओमिक्रॉन के 50 परसेंट मामले से डरना नहीं है।
नहीं डरना है, ठीक है जी।
हाँ, क्यों नहीं डरना वो लॉजिकल बताता हूँ।
हम्म
अगर इतने पेशेंट्स पूरे दुनिया भर में ओमिक्रॉन के हैं और उसमें से एक डेथ होगी तो कौन सा बड़ा आंकड़ा है?
हम्म सही बात
नो डाउट हर जान की अपनी कीमत है, मैं उस हिसाब से नहीं कह रहा, लेकिन आप नंबर के हिसाब से मार्केट रिएक्शन के लिहाज से।
जी जी।
दूसरी बात, यूके में जो आंकड़े आ रहे हैं तो ऐसा तो नहीं कि ओमिक्रॉन के पहले नहीं आ रहे थे।
हम्म हाँ,
फ़र्क इतने कि अगर मतलब आपको मतलब बुखार है तो मतलब वो बुखार किस वजह से वायरल है कि मलेरिया है, फ़र्क तो इतना ही है, करेक्ट।
किस वजह से, हम्म जी बिल्कुल
सो उतने ही आ रहे हैं और ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा बढ़कर आ रहे हो, जितने पहले आ रहे थे उतने ही आ रहे थे।
जी जी
अब एक नया हो सकता है पहले भी हो रहे हो ओमिक्रॉन से, ओमिक्रॉन अभी हमको दो हफ्ते पहले ही पता चला कि ओमिक्रॉन भी कुछ होता है, है ना।
हम्म टेस्टिंग, हाँ जरूर, बिल्कुल।
हो सकता है छः महीने पहले से ओमिक्रॉन हो, किसको पता है, ये जिस दिन पता चला उस दिन से ओमिक्रॉन।
हम्म किसको पता है,
सो मुझे नहीं लगता कि उसमें बहुत चिंता करने की बात है ओमिक्रॉन की वजह से कोई।
ओके।
और मैं तो उल्टा कहता हूँ, जब तक ओमिक्रॉन का डर है, जब तक कोरोना का डर है, तब तक फेड हो सकता है आज की मीटिंग में कल बोल दे कि नहीं नहीं भाई हमें तो ये वापस से ओमिक्रॉन लग रहा है तो हमें बहुत जल्दी से टैपरिंग नहीं करनी है।
हम्म हम्म जी हो सकता है।
क्या भरोसा है, वो भी हो सकता है पता चला कि आप फिर दो दिन बाद लगाओ दौड़ रॉकेट, क्योंकि सब लोग बेच के बैठे, हल्के होके बैठे, you नेवर नो, कुछ भी हो सकता है।
रॉकेट, हाँ बिल्कुल हल्के हुए हैं, हाँ बिल्कुल सही बात है
सो मतलब ये होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता, लेकिन मैं ओमिक्रॉन से नहीं डरना ये मुझे पता है।
जी। ये समझ में आ गया, हाँ सर ये जरूर है।
हाँ, किस चीज से डरना है, डरने के लिए अपने पास बहुत है ना, और एफ आई है ना।
हम्म <laughs> वो तो बने ही हुए हैं
<laughs> हमारे पास कोई क्या मतलब, हाँ, मतलब दिल छोटा करने के लिए, डरने के लिए दूसरे रीजन बहुत है, करेक्ट।
जी।
ओमिक्रॉन नहीं है। सो आई डोंट थिंक, ठीक है कभी कभार रिएक्शन आएगा, वो होता है, भले हमें डर लगे ना लगे।
ओमिक्रॉन नहीं, हम्म
आज एक सिंपल सी चीज़ नहीं होने के बावजूद हम भी 200 पॉइंट, पौने दो सौ पॉइंट नीचे खुलने की तैयारी कर रहे हैं ना अमेरिका को देखकर, तो मार्केट का रिएक्शन एक आध दिन दो दिन के लिए हो सकता है और होगा भी।
नीचे खोले, एब्सोल्युटली सर। हम्म जी
इस तरह कभी भी कोई खबर आ जाए तो उस खबर का भी एक अपना इज्जत, रेस्पेक्ट है, <laughs> उस पर मार्केट का रिएक्शन आता है, बट ओवरऑल ऐसा कोई डरने की बात नहीं है।
एब्सोल्युटली, ओवरऑल ऐसा कुछ नहीं, अंडरस्टूड सर। तो चलिए डरने की बात नहीं और हमारी हम्म
उल्टा मैं तो यही सोचता हूँ कि अगर फेड इसको देख के कुछ अच्छा सा बोल दे कि भाई हम थोड़ा रुक रहे हैं, हाथ रोक रहे हैं, थोड़ा दिन और देख लेते हैं फिर डिसाइड करेंगे, तो क्या पता बढ़िया तेजी बन जाए, you never know.
हम्म हाँ हो सकता है, क्या मालूम, हम्म हो सकता है, बिल्कुल सर। तो नजर रहेगी, फेड की बैठक आज शुरू हुई है, कल शाम को पॉलिसी आई, यानी कि परसों सुबह हमारे बाजार इस पर रिएक्ट करेंगे। पर एक बात सर, आईटीसी, इस पर आपकी राय आज तो बनती ही है सर। पहली बार एनालिस्ट डे कर रही है कंपनी, अब पता नहीं हमारे सारे सवालों का जवाब आएगा या नहीं, बट सवाल काफी सारे हैं।
कभी कभी है ना दीप है ना, किसी से एक्सपेक्टेशन नहीं रखना ही सबसे बढ़िया काम होता है।
हाँ, सही बात है।
मुझे कोई एक्सपेक्टेशन नहीं कि आईटीसी कुछ कहेगा कुछ करेगा।
नहीं है।
हाँ, I don't know किस तरह की एनालिस्ट और इन्वेस्टर मीट है।
हम्म।
अगर कुछ कह दे तो बढ़िया है, कुछ डायरेक्शन दे दे।
हम्म।
I am sure जितने आईटीसी के इन्वेस्टर होंगे और एनालिस्ट होंगे वो उनके जहन में सवाल तो एक ही है कि भाई क्या करने वाले हो, हम हम लेके बैठा।
सब हाँ, <laughs> डीमर्जर होगा नहीं होगा।
नो डाउट डिविडेंड बहुत अच्छा मिल रहा है आपके लिए, सात आठ परसेंट nifty के स्टॉक में डिविडेंड पाँच परसेंट कम नहीं होता डिविडेंड यील्ड, तो डिविडेंड तो आपके एफडी से ज़्यादा रिटर्न दे रहा है।
जी, एब्सोल्युटली सर। जी
लेकिन अल्टीमेटली लोग आईटीसी में वैल्यू अनलॉकिंग देखना चाहते हैं।
जी।
वो वैल्यू अनलॉकिंग होगी नहीं होगी, मैनेजमेंट उसके बारे में गाइडेंस देगा, सोच रहे हैं नहीं सोच रहे हैं, सोचना शुरू किया, आप सोचना शुरू करेंगे, आप सब बोल रहे हो तो करेंगे, या वाकई में करना शुरू कर दिया, जो हमारी खबर है शायद मैनेजमेंट सोच रहा है, अगर उस पर किस तरह की क्लैरिटी देता है तो वो वाली चीज़ है।
हम्म। देगा नहीं देगा। हम्म। हम्म।
अगर कुछ अच्छा निकल कर आए तो ये दो सौ साठ पैंसठ है, नहीं तो वापस इसको दो सौ पंद्रह बीस पहुंचना है। <laughs> सो सिंपल सी चीज़ है, <coughs> रेंज वही है।
हम्म।
अगर कुछ नहीं आया तो दो सौ पंद्रह बीस मार्केट के मूड माहौल के साथ प्रॉफिट बुकिंग, कुछ अच्छा आ गया दो सौ साठ पैंसठ की भाई चलो ठीक है, मैनेजमेंट की तरफ से क्लैरिटी आ रही है। तो <coughs> पहली मीट है, हमारे पास भी कोई पुराना ट्रैक रिकॉर्ड तो है नहीं कि आईटीसी का मैनेजमेंट कैसे बात करेगा। अच्छा, आमतौर पर आईटीसी के मैनेजमेंट आकर मीडिया में बात करते भी नहीं है, तो बहुत ज़्यादा सेंस हमें है नहीं।
बिल्कुल। हम्म।
ये पता है कि वैल्यू है, ये पता है कि अच्छी कंपनी है, ये पता है कि कैश रिच कंपनी है, जितना प्रॉफिट आईटीसी बनाती है और जो मार्केट कैप आईटीसी का उसके मुकाबले में दूसरी छोटी छोटी कंपनियां देखें जो कुछ नहीं करती, कुछ नहीं है उनके पास, उनसे आईटीसी से कहीं ज़्यादा प्रॉफिट उनके पास वो है, आ, मार्केट कैप है।
हम्म। कुछ नहीं करती। एब्सोल्युटली।
तो ठीक है, इनका भी टाइम आएगा, हो सकता है वो टाइम आज ही हो, उम्मीद यही करें, फिंगर्स क्रॉस। सर कुछ अच्छा अच्छा बोलिएगा प्लीज़।
नजर रखते हैं सर। <laughs> चलिए, तो आई थिंक 11 बजे है, तो देखेंगे यहाँ से किस तरह का एक्शन निकल गया था। तो आईटीसी पर रखिए नजर, बाजार में भी थोड़ी सुस्ती है, सत्रह तीन सौ पर है एसजीएक्स nifty. बताएं सर फिर आज के संकेत कैसे देख रहे हैं?
ग्लोबल नेगेटिव साइड पर है, <clears throat> एफ आई के नेगेटिव नहीं है आज के संकेत, सुपर नेगेटिव है।
जी।
<laughs> ओके, डीआईज पॉजिटिव साइड पर हैं।
हम्म। हम्म।
वायदा कारोबार के संकेत जरूर बेहतर हुए हैं, जिसकी इन्हें मैंने पॉजिटिव साइड पर रखा है न्यूट्रल से।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
सेंटिमेंट कॉशियस है, कॉशियस से हल्का नेगेटिव कह सकते हैं, ट्रेंड नेगेटिव है, नेगेटिव।
जी। ट्रेंड नेगेटिव है।
ये सारे संकेत आप तो नेगेटिव एक दो तीन, तीन नेगेटिव है, दो पॉजिटिव और एक कॉशियस टू नेगेटिव, तो नेगेटिव फैक्टर्स की संख्या थोड़ी सी ज़्यादा है।
हम्म। एब्सोल्युटली सर, और एक परसेंट नीचे एसजीएक्स भी दिख ही रहा है। आ, बताएं सर फिर लेवल्स आपके नज़र में?
सत्रह हज़ार दो सौ पचास, सत्रह हज़ार तीन सौ तुरंत प्रभाव से nifty के लिए सपोर्ट जोन है, इसके आसपास आप कहीं खुलेंगे। इसके बाद सत्रह एक सौ पचास, सत्रह दो सौ फाइनल लास्ट आपके लिए सपोर्ट के तौर पर है, जो आपको होल्ड करना चाहिए क्लोजिंग बेसिस पर भी सत्रह एक सौ पचास को। ऊपर की तरफ सत्रह तीन सौ पचास, सत्रह चार सौ पच्चीस, ये रेंज अब गैप से खुलने के बाद आपके लिए एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट हो जाएगा, <laughs> चढ़ना मुश्किल है।
हम्म।
सत्रह चार सौ पचहत्तर, सत्रह पाँच सौ पच्चीस, कल एक के, कल के फॉल्स ब्रेकआउट को छोड़ दे दिन के दौरान तो सत्रह पाँच सौ पच्चीस परफेक्ट शॉर्ट जोन बनता हुआ दिख रहा है।
हम्म। हम्म।
अब जब तक सत्रह छः सौ, छः सौ पचास पार न करें तब तक फ्रेश और बड़ी तेजी का नहीं सोचेंगे ट्रेंड रिवर्सल के लिहाज से।
नहीं सोचेंगे।
बैंक nifty मैं उम्मीद, मैं ये जो रेंज दे रहा हूँ ये सोच कर ये दे रहा हूँ कि आज आप छत्तीस आठ सौ के नीचे खुलेंगे।
जी सर।
तीन दिनों से आपने छत्तीस आठ सौ को होल्ड कर रहा है, रखा है इंट्राडे बेसिस पे, उसके नीचे नहीं जा रहे हैं। छत्तीस नौ सौ पच्चीस पर हम बैंक निफ्टी पर बंद हुए तो उसके नीचे ही खुलना बनता है। तो जब नीचे खुलेंगे तो सपोर्ट रेंज आपकी जो बैंक निफ्टी पर निकल कर आएगी वो है छत्तीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस, छत्तीस हज़ार छः सौ पच्चीस। यहाँ सपोर्ट लेंगे, हो सकता है इस रेंज के आसपास कहीं खुले। इसके नीचे अगर गए तो छत्तीस दो सौ से छत्तीस तीन सौ पचहत्तर की वो रेंज है जहां पर आपको शॉर्ट कवरिंग और फ्रेश खरीदारी दोनों करनी चाहिए। ऊपर कितना जा सकते हैं? सैंतीस हज़ार एक सौ, सैंतीस हज़ार दो सौ पचहत्तर, ये ऊपरी रेंज है आपके लिए। आ, इसे पार करना मुश्किल होगा। अगर कर लिया गलती से तो सैंतीस तीन सौ पचहत्तर, सैंतीस पाँच सौ पच्चीस परफेक्ट शॉर्ट जोन है जहां पर आपको लॉन्ग अनवाइंडिंग और शॉर्ट दोनों बनानी चाहिए।
ठीक है सर, तो ये है आपके लिए सारी लेवल्स जो आज के ट्रेड के लिए निकल कर आ रही हैं। आ, देखते हैं ऊपरी स्तरों पर बाजार अगर जाता है तो कहाँ तक जाएगा। ट्रेडिंग रेंज कौन सी देख रहे हैं सर आज?
ट्रेडिंग रेंज के लिए आज से दीप सत्रह हज़ार तीन सौ, सत्रह हज़ार चार सौ पच्चीस दिन की छोटी रेंज, सत्रह दो सौ पचास, सत्रह चार सौ पचहत्तर मीडियम रेंज और सत्रह दो सौ से सत्रह पाँच सौ पच्चीस बड़ी रेंज। इनफैक्ट ये बड़ी वाली रेंज सत्रह एक सौ पचास तक आती है, मैंने सत्रह दो सौ तक लिखा है, बट सत्रह एक सौ पचास तक की रेंज है। बैंक निफ्टी छत्तीस छः सौ पच्चीस, सैंतीस एक सौ दिन की छोटी रेंज है, छत्तीस पाँच सौ पच्चीस, सैंतीस दो सौ पचहत्तर दिन की बड़ी रेंज और मीडियम रेंज और बड़ी रेंज हज़ार पॉइंट की है, जो छत्तीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर से लेकर सैंतीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर की निकल कर आती है बैंक निफ्टी पर। एफ आई की तरफ से इंडेक्स की लॉन्ग पोजीशन घटकर हल्की होकर अब तिरसठ परसेंट तक पहुंची है, अच्छा संकेत है। और कल के सेशन में दीप, कल फॉर ए चेंज परसों हम बात कर रहे थे कि <coughs> एफ आई ने सिर्फ लॉन्ग अनवाइंडिंग की है, कल लॉन्ग अनवाइंडिंग नहीं की, सारा शॉर्ट किया है, कल खतरनाक शॉर्ट किया है।
हम्म, कल शॉर्टिंग करिए,
तो कल के डेटा क्वालिटी वाइज और ज़्यादा खराब है, खराब है क्योंकि एक लॉन्ग अनवाइंडिंग और एक शॉर्ट दोनों में बहुत बड़ा फर्क है।
खराब है,
एक आपके पास लॉन्ग पोजीशन है जो आप बेचते हो कि भाई ठीक है, चाहे मैं प्रॉफिट बुक करूं चाहे लॉस बुक करूं लेकिन कर लूं, और दूसरा एक नहीं नहीं मुझे तो शॉर्ट ही करना है।
एब्सोल्युटली करूं, हम्म हम्म बिल्कुल
शॉर्ट करने में आपका व्यू स्ट्रांग होता है, मार्केट आपको ऑब्लाइज करे ना करे वो अलग बात है, नीचे जाए नहीं जाए वो अलग बात है, लेकिन व्यू स्ट्रांग है आपका कि मुझे बेचना है, है ना।
वो अलग बात है। जी जी जी
सो कल एफ आई ने शॉर्ट किया है, आज खुश हो रहे होंगे देखो, है ना, <laughs> डेढ़ सौ नीचे दिख रहा है।
हम्म आज तो बढ़िया गैप डाउन मिलने वाला है। हाँ
तो ये आप, आपके एक डेटा अच्छा है आज, एकमात्र, सॉरी एक नहीं एकमात्र, और वह है पुट कॉल रेशियो घटकर पॉइंट एट सिक्स पर, दो दिन पहले वन पॉइंट फोर टू था, तो अच्छा खासा हल्का हो चुका है पुट कॉल रेशियो, ये ओवरसोल्ड के नज़दीक है।
हम्म जी।
और ऐसे में आज गैप से आप खुलेंगे, थोड़ी और लॉन्ग अनवाइंडिंग होगी, थोड़े और शॉर्ट्स बनेंगे और उसके बाद आपके लिए निचले स्तर से शॉर्ट कवरिंग आने की संभावना है।
और काम होता है जी।
अब वो निचला स्तर सत्रह दो सौ पचास है या सत्रह एक सौ पचास, सत्रह दो सौ की रेंज में, वो देखना है, लेकिन किसी भी किसी निचले स्तर से एक शॉर्ट कवरिंग आपको मिल जाएगी।
जी। दिन का एक बाउंस आएगा।
हाँ, अगर 150 200 आता है तो मुझे लगता है वो सही लेवल है जहाँ से शॉर्ट कवरिंग के लिए बाजार एक बार आपको 250 तक 300 तक का लेवल शायद दिखा दे दिखा दे।
मौका देगा।
तो अगर आपको सत्रह एक सौ पचास सत्रह दो सौ दिखे तो वहाँ पर आपको थोड़ी शॉर्ट काटनी चाहिए, हल्की फुल्की लॉन्ग पोजीशन भी बना सकते हैं स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ।
जी।
वहाँ पर बाजार आपके लिए परफेक्ट ओवरसोल्ड होंगे, ये ध्यान में रखना जरूरी है।
अंडरस्टूड सर। तो चलिए ये एक सहारा है पीसीआर का, बट अदरवाइज डेटा थोड़ा खराब ही है। विक्स भी कल तीन परसेंट ऊपर गया है सर, बताएं फिर मौजूदा पोजीशंस वाले क्या करें?
मैंने स्टॉप लॉस छोटा ही दिया था कि आपका खुलते ही ट्रिगर हो जाए सत्रह हज़ार तीन सौ, क्योंकि देखिए दीपा उसके नीचे का कायदे से बनता नहीं है।
हाँ ट्रिगर हो जाएगा। हम्म जी।
चार दिनों का लो जो है आपका वो सत्रह तीन सौ है, है ना, क्योंकि उसके बाद जो पांचवें दिन का लो है वो सोलह नौ सौ सतासी है।
हम्म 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 वो तो फिर <laughs>
तो फिर इसलिए सत्रह तीन सौ ही कायदे से स्टॉप लॉस बनता है।
रखना चाहिए, सही बात है। हम्म
अगर फिर भी आपको रखना है तो इंट्राडे तो ये है, फिर भी अगर आपको रखता है नहीं नहीं मैं तो और रुकूंगा तो सत्रह एक सौ पचास क्लोजिंग बेसिस पे सत्रह एक सौ पचास रख सकते हैं आप अगर आपको रखना है तो, और इंट्राडे सत्रह तीन सौ होना चाहिए।
हम्म एक सौ पचास, ओके। हम्म
बैंक निफ्टी पर छत्तीस हज़ार आठ सौ, पिछले तीन चार दिनों से आप छत्तीस आठ सौ को होल्ड कर रहे हैं, करेक्ट, एक दो तीन चार दिन से, ठीक है।
हम्म जी। हम्म
अब आज आप उसके नीचे खोलेंगे तो वैसे तो आपको बैंक निफ्टी की लॉन्ग से निकल जाना चाहिए, ठीक है।
जी निकल जाना चाहिए, सही बात है।
फिर भी अगर आपको और दूर का रखना है तो छत्तीस पाँच सौ का रखें, क्लोजिंग बेसिस पे छत्तीस पाँच सौ का स्टॉप लॉस रखें, ये दो स्टॉप लॉस आपके लिए।
हम्म अंडरस्टूड सर।
अब आइए शॉर्ट साइड पर, सत्रह चार सौ पच्चीस ये आपका स्टॉप लॉस होगा इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए, और क्लोजिंग बेसिस पे सत्रह पाँच सौ पच्चीस, क्योंकि आपको जो बेस्ट क्लोजिंग मिली है वो सत्रह पाँच सौ सोलह की मिली है इस रनअप में, इस रिकवरी में, तो उसके ऊपर स्टॉप लॉस रखिए और सत्रह चार सौ पच्चीस का डे बेसिस पर रख लीजिए, ताकि सौ डेढ़ सौ नीचे खुलने के बाद रिकवर हो, सत्रह चार सौ पच्चीस पार करें तो फिर स्ट्रेंथ दिखेगी, तो वहां पर आप होगा नहीं ये स्टॉप लॉस ट्रिगर।
जी। हम्म बिल्कुल बिल्कुल होगा नहीं। हम्म
बैंक निफ्टी सैंतीस हज़ार एक सौ पचास होगा आपका स्टॉप लॉस इंट्राडे ट्रेड के लिहाज से, और क्लोजिंग सैंतीस तीन सौ के ऊपर मिलती तो ही आपको अब शॉर्ट काटनी है, और वो इसलिए दीप की इस पूरे रनअप में सैंतीस हज़ार दो सौ चौरासी की बेस्ट क्लोजिंग मिली है बैंक निफ्टी पर, उसके ठीक ऊपर क्लोज होने पर ही आपके लिए मूड माहौल बदलेगा, तो सैंतीस तीन सौ का स्टॉप लॉस, और ये दोनों स्टॉप लॉस इस लिहाज से आपके ट्रिगर नहीं होंगे।
हम्म
जी
ठीक है सर, डन। अब नई पोजीशंस पर आते हैं क्योंकि गैप डाउन होने वाले, तो उसके बाद क्या?
सत्रह हज़ार चार सौ पच्चीस के स्टॉप लॉस से शॉर्ट बनाएं, अगर बहुत ज़्यादा गैप से ना खुले तो ठीक है।
ओके। हम्म
सपोज आप सत्रह तीन सौ ही खुल जाते हैं, यानी कि साठ सत्तर पॉइंट नीचे, तो वहां पर बेच सकते हैं, एक बार चांस ले सकते हैं।
हम्म हम्म बेच सकते हैं। हम्म ओपनिंग पर
हाँ, मतलब पचास एक पॉइंट पचहत्तर पॉइंट अगर गैप से खुले तो वहाँ बेच सकते हैं, क्योंकि ऐसे आप देखेंगे दीप तो कितना एस नीचे दिख रहा है एक सौ तैंतालीस, बंद हुए हैं आप सत्रह हज़ार तीन सौ सत्तर पर, तो और डेढ़ सौ पॉइंट निकाले तो सत्रह हज़ार दो सौ तीस निकल कर आता है, दो सौ बीस निकल कर आता है।
मौका बनता है। जी। हम्म
तो सत्रह दो सौ बीस में अगर आप पचास अस्सी पॉइंट की प्रीमियम जोड़ते हैं तो सत्रह दो सौ अस्सी होता है। अठहत्तर पॉइंट की प्रीमियम पर निफ्टी बंद हुआ है, जो कि आज घट जाएगी।
हम्म करेक्ट।
तो अगर इसका मतलब ये अगर आप सात सत्रह तीन सौ के ऊपर खुलते हैं तो तीस चालीस पचास पॉइंट की जगह नीचे की ओर है, ये कैलकुलेशन है ना।
हम्म समझ गया।
तो चालीस पचास पॉइंट आपको और नीचे मिल सकते हैं। तो कहीं ना कहीं आप स्पॉट लेवल पर सत्रह दो सौ पचास सत्रह तीन सौ की रेंज देख लेंगे आराम से। ऐसे में शॉर्ट करें, सत्रह तीन सौ पहला टारगेट होगा, और सारे level spot level cash level बता रहा हूं मैं, फ्यूचर्स के नहीं है, क्योंकि कैश और फ्यूचर्स में फर्क बड़ा है।
जी।
सत्रह दो सौ पचास, सत्रह दो सौ, सत्रह एक सौ अस्सी और सत्रह एक सौ पचास, ये सारे टारगेट है जिनके लिए निफ्टी में बिकवाली करनी है। खरीदना चाहते हैं तो इंतजार करें इस रेंज का, सत्रह एक सौ पचास, सत्रह दो सौ आपके लिए परफेक्ट रेंज है, वहां खरीदें। सत्रह हज़ार पचास का स्टॉप लॉस लगाएं, सत्रह हज़ार दो सौ पचास, तीन सौ छोटे टारगेट, तीन सौ पचास, तीन सौ पचहत्तर मीडियम टारगेट और चार सौ, चार सौ पच्चीस के आसपास के फाइनल टारगेट के लिए आपको खरीदारी करनी है। बहुत एग्रेसिव ट्रेडर हैं तो सत्रह दो सौ पचास पे सोचें, लेकिन मुझे कोई हड़बड़ी और जल्दबाजी नहीं है, इस रेंज में आएगा तब खरीदेंगे, आए तो ठीक, नहीं तो कोई बात नहीं।
तब खरीदेंगे। अंडरस्टूड सर, ठीक है। तो bank Nifty sir,
bank Nifty, bank Nifty बेचना है आपको, स्टॉप लॉस होगा आपका सैंतीस हज़ार एक सौ पचास का। नीचे की तरफ का जो पहला टारगेट छत्तीस आठ सौ का होता है, जो आपका स्टॉप लॉस लेवल भी आप उसके नीचे ही खुलेंगे। फिर छत्तीस छः सौ पच्चीस, पाँच सौ पच्चीस दो छोटे टारगेट हैं, तीन सौ पचहत्तर और दो सौ तक के टारगेट खुलते हैं नीचे बैंक निफ्टी पर।
नीचे, ठीक है सर। ये है सारे लेवल्स बिकवाली खरीदना है।
हम्म, और खरीदना भी तो है ना, हाँ खरीदने वाला देखिए एग्रेसिव ट्रेडर हैं तो छत्तीस पाँच सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस में एक चांस दीजिए, और एग्रेसिव ट्रेडर नहीं है तो छत्तीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर के आसपास खरीदिए, जो कि करीबन करीबन पाँच सौ छः सौ पॉइंट दूर हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म
आजकल के माहौल में छः सौ पॉइंट बैंक निफ्टी में कोई ज़्यादा होता नहीं, तो अगर आप यहाँ लिख भी दें, बोले <coughs> माफ़ कीजिएगा, एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए बैंक निफ्टी में छत्तीस पाँच सौ पच्चीस, छत्तीस छः सौ पच्चीस में खरीदारी करने की राय है।
कुछ नहीं है। हाँ। हम्म
छत्तीस हज़ार तीन सौ पचास का आपका स्टॉप लॉस होगा, टारगेट जो बनेंगे छत्तीस आठ सौ, आठ सौ पचहत्तर,
हम्म हम्म
छत्तीस नौ सौ पच्चीस, सैंतीस हज़ार पचहत्तर, सैंतीस एक सौ पचास और सैंतीस दो सौ पचहत्तर तक के टारगेट के लिए आपको बैंक निफ्टी में लोअर लेवल पर खरीदारी करनी चाहिए।
तो लेवल्स तो हैं काफ़ी सारे, ऐसा रेंज में ना लेवल ज़्यादा निकल कर आते हैं।
हाँ, रेंज में है ना मार्केट, तो रेंज में जब मार्केट होता है तो लेवल ज़्यादा निकलते हैं,
बिल्कुल। तो चलिए, ये है आपके लिए बाजार की पूरी स्ट्रैटेजी, कौन से लेवल्स पर आपको रखनी है नजर। वायदा कारोबार का अपडेट भी सर मैं आपको दे दूं, कोई बदलाव नहीं है। Vodafone, Escorts, India Bulls Housing, तीन फेवरेट वायदा कारोबार के बैन लिस्ट में तीनों के तीनों आज बने रहने वाले हैं। अब थोड़ा डेटा की क्वालिटी समझाइए सर, स्टॉक्स में कुछ ज्यादा ही बिकवाली नहीं हो रही है एफआईएस की तरफ से? फ्यूचर्स और कैश अगर आप देखें।
ज़्यादा हो रही है। मतलब मैं बड़े दिनों बाद पहली बार थोड़ी चिंता में आया हूँ ये आंकड़े देखकर कि कहीं हाँ ऐसा तो नहीं कि हम मार्केट गलत पड़ रहे हैं।
हाँ जी
सीधी सी बात है, क्योंकि आ, मतलब दो दिन से गुरुवार शुक्रवार को क्लियर कट था कि हाँ ऊपर में बेचना है।
जी।
कल ऊपर में बेचने का उतना स्ट्रॉन्ग व्यू बना नहीं मेरा, क्योंकि कल ऐसा लग रहा था कि एक बार फेड की बैठक के पहले जो मूड माहौल बन रहा है, ओमिक्रॉन की चिंताएं कम हो रही है, उसको देखकर शायद एक बाजार ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देने की कोशिश करे।
जी।
और ये आम धारणा होती है सबकी, कभी कभी हम भी उस भावना में बेच जाते हैं कि जब बहुत तेज़ी से ऊपर आता है तो ऐसा लगता है कि नहीं अब ये ब्रेकआउट देने की तैयार है, और वहीं से किसी न किसी रीजन से रिवर्सल होता है।
हम्म जी हम्म जी
रेंज वाले ट्रेड की यही खूबी और खासियत है, और यही दिक्कत भी कि आप रेंज के ऊपरी सिरे पर कभी शॉर्ट नहीं कर पाएंगे, लोअर लेवल पे लॉन्ग करना बहुत मुश्किल काम है।
हम्म हम्म मुश्किल हो जाएगा।
और इसलिए वो दीप उसका एक ही सॉल्यूशन है, स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस।
हाँ स्टिक
क्योंकि रेंज में से है ना आपको एक आध बार स्टॉप लॉस ट्रिगर होगा, लेकिन पाँच छः राउंड आपने कर दिया, सपोज आप कल मतलब बेच देते तो सोचो क्या मिलता आपको एक दिन में।
हम्म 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 करेक्ट।
अगर आप सत्रह छः सौ पे भी बेचें, पाँच सौ पचहत्तर पे भी बेचें तो आपको, है ना, सो वो वो हिम्मत चाहिए।
ज़बरदस्त मिलता है हाँ। ज़बरदस्त गेन्स होते हैं हाँ। जी।
कल इसलिए कल तीन बजे में थोड़ा बहुत क्लियर नहीं था डायरेक्शन को लेकर कि यहाँ से आज अगर यही अमेरिका मजबूत हो जाता ना तो आज आप यहाँ से डेढ़ सौ पॉइंट सौ पॉइंट ऊपर भी वापस खुल सकते थे, है ना।
जी। हम्म। हो सकते थे बिल्कुल हम्म।
और दोनों आपके साथ खराब हो गए, ग्लोबल और एफ तो आप डेढ़ सौ नीचे खुल रहे हैं।
हम्म।
सो अब डेटा के लिहाज से आप देखेंगे तो सत्ताईस सौ पचास करोड़ की बिकवाली एफ की कैश में है और 2150 करोड़ के स्टॉक्स बेचे, यानी कि करीबन करीबन 5000 करोड़ की बिकवाली स्टॉक्स की एफ की भारी भरकम है और सामने साढ़े नौ सौ करोड़ के इंडेक्स और बेच डाले।
हम्म।
तो मतलब हर तरफ से मतलब वो राइट लेफ्ट सेंटर है, मतलब क्रिस गेल की तरह बैटिंग कर रहे हैं कि जिस दिन क्रिस गेल फॉर्म में आ जाए उस दिन वहाँ मतलब मतलब वो नहीं, वो वैसे ही हो कि वो जो मैदान में खड़े खिलाड़ी वो दर्शक होते हैं और जो दर्शक है वो वो फील्डर हैं, बॉल उनके पास ही जाती है।
हम्म। जहाँ मौका मिला छोड़ेगा नहीं। करेक्ट। वो फील्डर होते हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वैसा वाला है हाँ।
ये वैसा वाला हाल है, मतलब जो हिसाब से मार रहे हैं कोई, हाँ मतलब मतलब क्या बोले, बीस ओवर का मैच को ऐसा बीस बॉल का मैच समझ के खेल रहे हो कि भाई जैसे कल बेचने का मौका, मतलब बहुत गंदा बेचा है।
हाँ रुकने का नाम नहीं है। सच में। हम्म।
सो आंकड़े बहुत ही खराब है क्वालिटी वाइज।
जी।
आप क्वालिटी का नाम लिया तो क्वालिटी है ही नहीं कहीं दूर दूर तक।
जी।
तेरह सौ पचास करोड़ की खरीदारी घरेलू फंड्स ने की, थोड़ी बहुत अपना सहारा दिया है।
घरेलू फंड्स के। हम्म।
ट्रेडर्स को कल झटका लगेगा जिस तरह का फॉल हुआ है, तो मार्क टू मार्केट लॉसेस भी होंगे, तो वहाँ से खरीदारी की उम्मीद नहीं करनी चाहिए।
जी।
तो की वही है, और कितना बेचते हैं या रुकते हैं। रेंज पे नीचे निचले स्तरों पर आकर आमतौर पर सत्रह हज़ार के आसपास या इसके नीचे आकर एफ आई बेचना रोक देते हैं, है ना।
हम्म हम्म। हम्म। यस।
वहाँ हाथ रोकते हैं, मैं बंद नहीं कर, कर रहा हूँ या खरीदना शुरू नहीं करते हैं, बेचना रोकते हैं।
रुकते हैं।
तो अब वो सत्रह दो सौ पे कर लें या वापस अभी भी वो सत्रह हज़ार का इंतजार करेंगे, यही देखना बाकी है, ठीक है।
हम्म। ये देखना बाकी है।
अब आइए एफ एन ओ में सत्रह हज़ार चार सौ के नीचे खुलने पर समस्या आपकी बढ़ेगी, क्योंकि बत्तीस लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है पुट में और हाईएस्ट भी है, उसके नीचे ही खुलेंगे नेचुरली, सत्रह तीन सौ के नीचे भी खुल सकते हैं, तो वहां से थोड़ी लॉन्ग अनवाइंडिंग का खतरा बनता है।
हम्म। हम्म।
ऊपर सत्रह पाँच सौ अब माउंट एवरेस्ट बन चुका है आपके लिए, छियासठ लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट लगभग हाईएस्ट है और तैंतीस लाख शेयर कल ही जुड़े, तो सत्रह पाँच सौ के से ऊपर की अपसाइड है नहीं।
हम्म। हम्म।
सत्रह तीन सौ, सत्रह चार सौ के नीचे ही खुलेंगे, सत्रह तीन सौ हल्का फुल्का सपोर्ट है और फिर सत्रह दो सौ। बैंक निफ्टी सैंतीस हज़ार इसके नीचे बंद हुए, अब खुलेंगे और नीचे सैंतीस हज़ार पार करना अब बहुत मुश्किल होगा, और वो इसलिए दीप के सैंतीस हज़ार के पुट पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट सोलह लाख शेयरों का है और कॉल राइटर्स भी उतने ही बैठे हैं, पंद्रह सोलह लाख शेयर, तो अब सैंतीस हज़ार ही आपके लिए लक्ष्मण रेखा हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो अब सैंतीस हज़ार के ऊपर निकल कर टिकेंगे तो ही आपको थोड़ा सा हल्का फुल्का क्या कहना चाहिए कि कॉन्फिडेंस आएगा।
कन्विक्शन है। जी।
नीचे की तरफ बहुत ज़्यादा पुट राइटिंग नहीं है, ये अच्छी बात है। तो छत्तीस हज़ार पाँच सौ के आसपास ग्यारह लाख शेयरों का है, वही अगला सपोर्ट आपका निकल कर आता है। लेकिन सैंतीस हज़ार प्लस बैंक निफ्टी में भी अब कमजोरी के संकेत, जिस तरह की कल कॉल राइटिंग हुई है बैंक निफ्टी में काफ़ी तगड़ी, निफ्टी और बैंक निफ्टी कल दोनों में दबाकर शॉर्ट बने, कल जबरदस्त कॉल राइटिंग हुई है।
हम्म। हम्म।
सत्रह पाँच सौ, सत्रह छः सौ क्या बेचा है, मतलब सत्रह पाँच सौ पर छियासठ लाख, सत्रह छः सौ पर सड़सठ लाख,
वाह हर हर लेवल पे बिकवाली।
और <coughs> बहुत तगड़ी बिकवाली।
बिल्कुल, तो तगड़ी बिकवाली है और देखते हैं आज गैप डाउन के बाद फिर थोड़ी और कमजोरी आती है, फिर बाजार संभलने की कोशिश करते हैं। पर सेकेंडरी मार्केट में तो एक्शन है सर, प्राइमरी मार्केट में उससे ज़्यादा एक्शन है और आज एक और नई लिस्टिंग और नई आईपीओ के लिए तैयार हो जाते हैं। तो जो लिस्टिंग है पहले इसके बारे में बताएं, आनंद राठी वेल्थ।
रिस्पॉन्स ठीक था इस आईपीओ को, दस गुना से ज़्यादा इशू इशू भरा था और सभी कैटेगरी में अच्छा रिस्पॉन्स था।
जी, दस गुना। जी जी
आ, मुझे लगता है अच्छी लिस्टिंग होनी चाहिए और हमने रीजनेबल लिस्टिंग गेन और लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगाने की राय दी।
हम्म यस सर
बेसिकली देखिए, वेल्थ क्रिएशन का जो बिजनेस है, कुछ कुछ बिजनेसेस को आपको समझना चाहिए।
जी हम्म
म्यूचुअल फंड, वेल्थ क्रिएशन, यानी कि ब्रोकरेजेस में नहीं, ब्रोकरेजेस की बात नहीं कर रहा हूँ, वेल्थ क्रिएशन वाले बिजनेस की बात कर रहा हूँ, जैसे आईआईएफएल वेल्थ है इनके पीयर में।
वेल्थ क्रिएशन बिल्कुल जी
इंश्योरेंस, कौन सा इंश्योरेंस?
हम्म लाइफ वाला।
लाइफ वाला। ये बिजनेसेस हैं, इनके मॉडल ही ऐसे हैं कि जो लॉन्ग टर्म वाले हैं।
हम्म
इंश्योरेंस कंपनियां 10 साल, 15 साल, 20 साल की पॉलिसी बेचती है।
हम्म
म्यूचुअल फंड में आप 3 साल, 5 साल, 10 साल के लिए पैसा लगाते हैं।
जी
वेल्थ क्रिएशन आपकी एक दिन में नहीं होती, 3 साल, 5 साल, 10 साल, 15 साल का।
एब्सोल्युटली
तो जब इन कंपनियों के बिजनेस मॉडल इस तरह के हैं, तो अगर आपको इन कंपनियों के शेयरों में पैसा लगाकर आपको वेल्थ बनानी, तो आपको भी वो व्यू रखना पड़ेगा, लॉन्ग टर्म व्यू रखना पड़ेगा।
हम्म एब्सोल्युटली
क्योंकि अगर 3-5 साल के लिए अगर आप स्टॉक्स नहीं रखेंगे तो आपकी वो वेल्थ नहीं बनेगी।
हम्म हम्म
क्योंकि उनका बिजनेस मॉडल ये है कि वो 5 साल में वेल्थ बनाते हैं, क्लाइंट्स के लिए, खुद के लिए और शेयर होल्डर्स के लिए भी।
बिल्कुल।
तो मेरा ये समझना, ये पोर्टफोलियो स्टॉक है जिसे आप 2-3 साल के लिए, 5 साल के लिए लेकर छोड़ लें और एक बार मैनेजमेंट से जब हम बात करेंगे दोपहर 2 बजे राठी साहब हमारे साथ होंगे तो समझेंगे कि विजन क्या है, अगले 3 सालों में, 5 सालों में कंपनी क्या ग्रोथ कर सकती है।
हम्म और भी समझे
लेकिन वैल्यूएशंस आकर्षक है, उन्होंने लिस्टिंग पर थोड़ी जगह छोड़ी है।
हम्म
ये तो मार्केट का मूड माहौल थोड़ा सा बिगड़ा हुआ है 2 दिनों से, नहीं तो शायद और बेहतर लिस्टिंग होती है।
बिल्कुल
मेरा ये मानना है छः सौ, छः सौ पचास रुपये की रेंज में लिस्टिंग हो सकती है और आपको लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहिए।
हम्म
जिन्हें किसी को रिस्क कम रखनी है बाजार के मूड माहौल के हिसाब से, तो आप अपनी इशू प्राइस का स्टॉप लॉस रख लें। और तो क्या है, पाँच सौ पचास रुपये की जो इशू प्राइस है उस पर स्टॉप लॉस रखकर आप होल्ड करें आराम से, उसके नीचे जाएगा नहीं।
हम्म हम्म
सो और धीरे धीरे ट्रेल करते रहे और बहुत ज़्यादा तो आया नहीं होगा, 10 गुना भरा है तो एक आध दो लोट ही अगर आए हैं तो पड़े रहने दीजिए।
जी हम्म हम्म
अच्छा स्टॉक अगर सही भाव पर अगर आपकी एंट्री हो जाए, अगर 3 साल में स्टॉक दुगुना भी हो जाए तो क्या बुरा है, करेक्ट।
बिल्कुल बढ़िया रिटर्न्स होंगे सर। हाँ,
<coughs> तो मेरे ख्याल से इस लिहाज से आपको होल्ड करना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए और इशू प्राइस का आप स्टॉप लॉस रख लें अगर आपको अपनी कैपिटल प्रोटेक्ट करना है, अगर बाजार के लिहाज से कभी भी कोई भी रिस्क लगे तो। लेकिन ये बिजनेसेस जो हैं, इंश्योरेंस, म्यूचुअल फंड और वेल्थ क्रिएशन वाली कंपनियां, इनको आप लॉन्ग टर्म के लिहाज से ही देखिए, शॉर्ट टर्म के लिहाज से।
शॉर्ट टर्म के लिहाज से नहीं देखें। अंडरस्टूड सर। तो चलिए ये है आपके लिए आज की लिस्टिंग पर राय। पर आज जो आईपीओ खुल रहा है इस पर भी अपनी राय दे सर। डेटा पैटर्न्स।
बढ़िया कंपनी है।
हम्म
आ, सबसे बढ़िया बात ये दीप कि मैनेजमेंट बड़े एक्सपीरियंस है, पिछले 20-25 साल से उनको अनुभव इस काम का।
जी
रक्षा और अंतरिक्ष से जुड़े हुए मामलों का कारोबार करते हैं, उनके लिए प्रोडक्ट्स बनाते हैं।
हम्म हम्म
तो इस आईपीओ में लिस्टिंग गेन के लिहाज से भी और लॉन्ग टर्म दोनों के लिहाज से आपको पैसा लगाना चाहिए। मार्केट साइज, रेवेन्यू, इन सब के हिसाब से अगर आप कंपेयर करेंगे तो एमटीआर के मुकाबले की कंपनी है, लेकिन मैं फिर भी कहूँगा एमटीआर बेटर कंपनी है हर एक पैरामीटर से, in terms of valuations, in terms of quality of management, in terms of execution, but और इन टर्म्स ऑफ उनकी एक्सक्लूसिविटी ज़्यादा है, यहाँ पर एंट्री पॉइंट, एंट्री बैरियर्स कम है, लेकिन फिर भी अच्छी कंपनी है।
मुकाबले की कंपनी है। हम्म।
एक्सपीरियंस, uh, मैं कई बार ये कहता हूँ कि गवर्नेंस इश्यूज में देखता हूँ, नीट एंड क्लीन प्रमोटर्स हैं यहाँ पर, कहीं कोई किसी तरह के कोई लिटिगेशन नहीं है। फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, <coughs> लगातार प्रॉफिट मेकिंग कंपनी पिछले दस सालों से मुनाफा बना रही है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। वैल्यूएशंस भी रीजनेबल है, बहुत महंगे नहीं है कि आपको डर लगे कि क्या होगा। और प्लस इशू आने के बाद थोड़ी इनकी जो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट है वो इक्विटी से पूरी होगी, तो आपके लिए इंटरेस्ट कॉस्ट बचेगी थोड़ा, और आपकी क्योंकि इनके लिए वो डेटर साइकिल बहुत बड़ा है, गवर्नमेंट से आते हैं ना पैसे, दो सौ बीस दो सौ पच्चीस दिन लगते हैं, इन्हीं का नहीं है, इस इंडस्ट्री में सभी का है, पूरे स्पेस का है।
बिल्कुल। हम्म। करेक्ट। वो तो पूरी स्पेस का है। हाँ सर। हम्म।
तो वैल्यूएशन आकर्षक है और ये वैल्यूएशन अपसाइड छोड़ते हैं।
हम्म।
एक ही इशू, एक ही नेगेटिव है दीप, कि इतना बढ़िया पुरानी कंपनी है, इतना निश बिजनेस है, एक्सपीरियंस प्रमोटर्स हैं, अच्छे लोग हैं, लेकिन उसके बावजूद सवा दो सौ करोड़ की है, दो सौ पच्चीस नहीं दो सौ पच्चीस करोड़ की आय, इसे ठीक करें, दो सिर्फ दो सौ पच्चीस करोड़ की आय है और तीन हज़ार करोड़ का रेवेन्यू है, तीन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है।
हाँ। हम्म। मार्केट कैप, हाँ।
तो जनरली इतने छोटे मार्केट कैप वाली कंपनियां फिर म्यूचुअल फंड्स के रडार पर कम आती है, बट अदरवाइज बाकी सब ठीक है।
हम्म।
सवा दो सौ करोड़ का रेवेन्यू, दो सौ पच्चीस करोड़ करिए, प्रिसाइजली दो सौ चौबीस करोड़ का रेवेन्यू है और तीन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है।
हम्म।
तो ये बस साइज छोटी है, बट छोटी साइज की कंपनी में आप एक ये भी रहता है कि बड़ी बन जल्दी बन सके।
छोटी कंपनी है अदरवाइज बनने से करेक्ट
देखो दो सौ करोड़ की कंपनी रेवेन्यू वाली कंपनी चार सौ करोड़ की जल्दी बन सकती है, दो हज़ार करोड़ की वाली को चार हज़ार करने में थोड़ा सा वक्त लगता है और चार चार हज़ार को आठ हज़ार करने में थोड़ा ज़्यादा वक्त लगता है।
हाँ। टाइम लगेगा एब्सोल्युटली जी।
तो छोटे बेस पर ग्रोथ फास्ट भी हो सकती है।
हम्म।
सो ओवरऑल <clears throat> बढ़िया है दोनों लिहाज से। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं तो भी पैसा लगाइए, लॉन्ग टर्म है तब भी लगाइए।
अंडरस्टूड सर। तो चलिए डेटा पैटर्न्स इसका आईपीओ आज से खुलने जा रहा है। आइए जान लेते हैं कुछ और आईपीओ अपडेट्स, आज के ट्रिगर्स, खबरों वाले शेयर्स और साथ ही ब्रोकरेज एक्शन भी मानसी, देवांशी और आशीष के साथ। मानसी मॉर्निंग, बताएं आज के ट्रिगर्स क्या कह रहे हैं।
बिल्कुल दीपांशु, गुड मॉर्निंग। लिस्टिंग तो आनंद राठी की आज है ही, इसके अलावा कई सारे ट्रिगर्स हैं जिस पर नजर रखनी है। आईटीसी पहले इन्वेस्टर और एनालिस्ट डे का आयोजन आज होने जा रहा है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर, जिसके आ, साथ ही कैनफिन होम्स पर भी नजर रखें। अंतरिम डिविडेंड पर एक बोर्ड मीट होने जा रही है। जील इन्वेस्ट को मामले पर एनसीएलटी में अगली सुनवाई आज एक इंपॉर्टेंट ट्रिगर है। यूएस एफओएमसी की दो दिवसीय बैठक आज और कल दोनों ही दिन के लिए काफी अहम है। टीटीके प्रेस्टीज स्टॉक स्प्लिट की एक्स डेट है और साथ ही हिंदुस्तान जिंक और एनएमडीसी दोनों ही कंपनियां आज एक्स डिविडेंड ट्रेड करती हुई दिखेगी। कुछ आईपीओ अपडेट्स क्विकली आपको बता देते हैं। मैप माई इंडिया का आईपीओ आखिरी दिन 155 गुना भरकर बंद हुआ है, जिसमें क्यूआईबी हिस्सा 196 टाइम्स, एनआई हिस्सा 425 टाइम्स और रिटेल हिस्सा 15 टाइम्स भरकर बंद हुआ है। प्राइस बैंड 1000 से 1033 रुपए का, साइज 1040 करोड़ का यहाँ पर है। मेड प्लस हेल्थ आईपीओ पहले दिन 70 प्रतिशत भरा है। प्राइस बैंड 780 टू 796, 1398 करोड़ का इसका साइज है। और साथ ही मेट्रो ब्रांड्स का आईपीओ दूसरे दिन बावन प्रतिशत भरा हुआ है और जिसमें रिटेल हिस्सा जो है 0.87 टाइम्स और यहाँ पर एनआई हिस्सा 0.17 टाइम्स भरता हुआ दिखा है। आज आईपीओ बंद हो जाएगा। प्राइस बैंड जिसका चार सौ पचासी से पाँच सौ रुपए का है और साइज एक हज़ार तीन सौ सड़सठ करोड़ का है।
ओके, तो ये है आपके लिए बाकी आईपीओ के अपडेट्स। आइए देवांशी से कुछ खबरों के बारे में भी जान ले। मॉर्निंग देवांशी, बताइए।
गुड मॉर्निंग दीपांशु। आज सबसे पहले तो आपको अपोलो हॉस्पिटल यहाँ पे नजर रखनी है। प्रमोटर्स ब्लॉक डील के जरिए आज सात लाख शेयर्स बेचेंगे और जिसकी प्राइस जो है फ्लोर प्राइस वो फाइव थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ प्रति शेयर पर तय हुई है, जो कि कल की क्लोजिंग प्राइस से करीब तीन परसेंट के डिस्काउंट पर है। इसके साथ ही पिरामल एंटरप्राइज पर नजर रखें, इसके लिए अच्छी खबर आती हुई दिख रही है, जहाँ पे श्रीराम ग्रुप की रिस्ट्रक्चरिंग के बाद अब श्रीराम ग्रुप की जो लिस्टेड कंपनीज हैं उसमें कंपनी का हिस्सा होगा। लिस्टेड कंपनी में श्रीराम फाइनेंस लिमिटेड, इसके अलावा Shriram life insurance, general insurance और इन्वेस्टमेंट होल्डिंग में भी कंपनी का हिस्सा होगा। और हम आपको बता दें कि Srilekha business consultancy private limited जो कि श्रीराम, जो कि पिरामल की सब्सिडरी कंपनी है, उसका भी जो विलय है वो होता हुआ दिखा था इस रिस्ट्रक्चरिंग में और इसका फायदा पिरामल एंटरप्राइज को होता हुआ दिखेगा। ग्रीन लैम इंडस्ट्री लगातार अब कंपनी जो एक्सपेंशन प्लान्स हैं उस पर फोकस करती हुई दिख रही है। अगले दो से तीन साल में कंपनी साढ़े नौ सौ करोड़ का खर्च करती हुई दिखेगी तीसरा लैमिनेट प्लांट बनाने के लिए और साथ ही प्लाईवुड और पार्टिकल कारोबार में अब एंट्री करने के लिए कंपनी इस फंड का इस्तेमाल करती हुई दिखेगी। कंपनी का कहना है कि जो कमर्शियल प्रोडक्शन है प्लाईवुड और लैमिनेट का वो quarter four F Y twenty three से शुरू होता हुआ दिखेगा और पार्टिकल बोर्ड का कारोबार का commercial production F Y twenty four के चौथी तिमाही में शुरू होता हुआ दिखेगा। इरकॉन इंटरनेशनल एनएचएआई से कंपनी को ग्यारह ग्यारह सौ सात करोड़ का एक बड़ा ऑर्डर मिलता हुआ दिखा है, जहां पे कंपनी ने सबसे कम बोली लगाई थी। और spice jet international, spice jet माफ कीजिए और इंटरग्लोब, इन दोनों पर आपको नजर रखनी है। गुजरात सरकार ने एटीएफ पर वैट पांच परसेंट तक कम कर दिया है, इसका फायदा इन दोनों कंपनीज को मिल सकता है। वी गार्ड 20 दिसंबर को बोर्ड की बैठक है, जहां पे स्ट्रेटेजिक निवेश पर कोई फैसला होता हुआ दिखेगा। और आखिर में जिंदल फोटो, जहां पे डी लिस्टिंग को बोर्ड ने मंजूरी दे दी है। अब इसकी जो फ्लोर प्राइस है टू हंड्रेड सिक्सटी एट रुपीज पर तय की है, जो मौजूदा भाव है उससे कम है, मौजूदा भाव टू हंड्रेड नाइन्टी वन है और इंडिकेटिव प्राइस टू सिक्सटी नाइन रुपीज प्रति शेयर पर आता हुआ दिख रहा है।
ओके, तो ये है आपके लिए कुछ खबरें। आइए कुछ और खबरें प्रमोटर एक्शन और फंड एक्शन जानते हैं मानसी के साथ। मानसी बताइए।
बिल्कुल Deepanshu, Camlin fine SBI mutual fund ने 10 दिसंबर को करीब एक लाख चालीस हजार शेयर्स बेचे हैं। फीनिक्स मिल्स कंपनी और Canada pension plan investment board ने आइलैंड स्टार मॉल डेवलपर्स जो कि इनकी जॉइंट वेंचर कंपनी उसमें 700 करोड़ डालने पर सहमति दी है। बल्क डील भी है यहाँ पर कैंप्स पर promoter great terrain investment limited ने 2571 से 2572 के दाम पर 35 लाख शेयर्स बेचे हैं। साथ ही प्लूटस वेल्थ मैनेजमेंट ने 2750 के दाम पर 6 लाख शेयर्स खरीदे हैं। गणेश बेंजोप्लास्ट प्रमोटर ने 13 दिसंबर को ओपन मार्केट में एक लाख पंद्रह हजार शेयर्स की खरीदारी की है। और अंत में LG Balkrishna and brothers promoter R V Rajvardhan ने 10 दिसंबर को एक लाख शेयर्स की बिकवाली की है। तो ये बल्क डील्स जिस पर नजर रहेगी।
ओके, तो ढेरों stocks हैं जहां पर रखनी है नजर। आइए एक बार देख लेते हैं आज की ब्रोकरेज रिपोर्ट्स भी एफआईआर में। मॉर्निंग आशीष, बताएं क्या कह रही हैं ब्रोकरेजेस?
गुड मॉर्निंग दीपांशु। सबसे पहले देखिए श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस, यहाँ पर सीएलएसए की तरफ से रिपोर्ट आई है, आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है सोलह सौ रुपये के लक्ष्य के लिए। ये कह रहे हैं कि मर्जर के अनाउंसमेंट से कोई भी मीनिंगफुल फाइनेंशियल इंपैक्ट देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि जेपी मॉर्गन मान रहे हैं कि इनकी सिनर्जिस्टिक बेनिफिट के चलते नेट इनकम में करीब दस परसेंट का इजाफा देखने को मिल सकता है। तो सीएलएसए ने आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है सोलह सौ के लक्ष्य के लिए। जेपी मॉर्गन ने ओवरवेट की रेटिंग दी है पंद्रह सौ पचास के लक्ष्य के लिए, करीब चौदह सौ छिहत्तर की जो है कल की क्लोजिंग है। इसके अलावा पिरामल एंटरप्राइज यहाँ पर भी नजर रखिएगा, जेफरीज की तरफ से रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय को बरकरार रखा है तीन हज़ार पचास रुपये के लक्ष्य लिए। पेटीएम पर मैक्वायरी का जो व्यू है लगातार बरकरार देखने को मिला, अंडर परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है, पंद्रह सौ पचपन पर ये स्टॉक आ गया, बारह सौ रुपये का ये लक्ष्य दे रहे हैं। एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस यहाँ पर गोल्डमैन सैक्स की तरफ से रिपोर्ट आई है, जहां पर रेटिंग को अपग्रेड कर दिया है। बिकवाली की राय से अब ये न्यूट्रल की राय दे रहे हैं और लक्ष्य भी इन्होंने एडजस्ट किया है, तीन सौ अस्सी से बढ़ाकर चार सौ पैंतीस के आसपास का कर दिया, करीब तीन सौ नब्बे की कल की क्लोजिंग है। एक्सिस बैंक यहाँ पर गोल्डमैन सैक्स की तरफ से अच्छी रिपोर्ट आई है, जहां पर रेटिंग को अपग्रेड कर दिया है, न्यूट्रल से अब ये खरीदारी की राय दे रहे हैं और लक्ष्य इन्होंने सात सौ बानवे से बढ़ाकर नौ सौ बीस रुपये कर दिया है, सात सौ चार कल की क्लोजिंग है। आईसीआईसीआई बैंक पर देखिए एचएसबीसी खरीदारी की राय को बरकरार रखे हुए नौ सौ पचास के लक्ष्य के लिए। हैवेल्स पर गोल्डमैन सैक्स की एक बढ़िया रिपोर्ट आई है, जहां पर न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखा है, लेकिन जो लक्ष्य है इसे बढ़ाया ग्यारह सौ रुपये से बढ़ाकर ग्यारह सौ पचास कर दिया, हालांकि तेरह सौ सत्तर कल की क्लोजिंग है। और ये मान रहे कि मैनेजमेंट आगे के ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स को लेकर काफी बुलिश नजर आ रहे हैं, लेकिन स्टॉक वैल्यूएशन के लिहाज से महंगा है, इसके लिए अपसाइड की ज्यादा उम्मीद नहीं है। एमएनएम फाइनेंस यहाँ पर गोल्डमैन सैक्स की तरफ से रिपोर्ट आई है और यहाँ पर भी देखिए बिकवाली की राय को बदलकर अब ये न्यूट्रल की राय दे रहे हैं, लक्ष्य एक सौ इकसठ से बढ़ाकर एक सौ अस्सी कर दिया है, एक सौ पैंसठ की कल की क्लोजिंग है। अंत में डॉक्टर रेड्डीज मॉर्गन स्टैनली की तरफ से रिपोर्ट आई है, ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है पाँच हज़ार चार सौ अठहत्तर के लक्ष्य के लिए।
ओके, तो ये हैं सारी रिपोर्ट्स। इसमें एक में भी श्रीराम ट्रांसपोर्ट पर कोई टारगेट बढ़कर नहीं आया, किसी का भी no financial impact.
कोई कोई बदलाव नहीं sir,
Okay, तो आज की सबसे बढ़िया रिपोर्ट मानी जा सकती है एक्सिस बैंक की, यहाँ सात सौ बानवे रुपये से टारगेट बढ़ाकर गोल्डमैन ने 920 का टारगेट किया, 700 का दाम है, यानी कि यहाँ से भी लगभग लगभग 25 परसेंट ऊपर की अपसाइड गोल्डमैन को दिख रही है।
हम्म नौ सौ।
तो सबसे बढ़िया रिपोर्ट आज के लिए एक्सिस बैंक की मानकर चल सकते हैं। आइए, रिपोर्ट तो आपके सामने आ गई, अब आ रही है आपके लिए आज की पिक्स। experts का दमदार पैनल है हमारे साथ तैयार। वक्त है पिक ऑफ द डे का।
आप सबका स्वागत है। गुड मॉर्निंग बंसल जी, करिए शुरुआत।
Very good morning Anil ji very good morning Deepanshu. Anil ji कल हमारे मित्र सुमित जी ने एक स्टॉक चावल का लिया था केआरबीएल तो जिस तरीके से मार्केट में थोड़ी सी वीकनेस है कंफ्यूजन है तो मुझे चावल वाले स्टॉक अच्छे लग रहे हैं और मेरा पिक है एलटी फ़ूड जिसका सिंबल है दावत। पिक इंट्राडे के नज़रिए से सेवेंटी वन रुपीज इकहत्तर रुपए का स्टॉप लॉस लगाना है। सेवेंटी सेवन रुपीज और अस्सी रुपए के टारगेट दो टारगेट्स के लिए दावत पर खरीदारी की राय है।
दावत आप दे रहे हैं या ले रहे हैं?
नहीं देखिए अनिल जी एक चीज तो सीखी अनिल जी मैंने मतलब कि काफी कुछ सीखा है मैं हमेशा बोलता हूँ आपसे और कुणाल जी से काफी कुछ सीखा है तो एक अनिल जी अच्छा टैलेंट एक सीखा है कि पार्टी लेनी है दावत लेनी है देनी नहीं है।
हाँ हाँ, अभी तो आप कह रहे हैं मैं दा, दावत पिक ऑफ द डे दे रहा हूँ।
अनिल जी वो पिक ऑफ द डे में ही दे रहा हूँ मतलब कि जहाँ पे बटुआ थोड़ा सा हल्का हो वो वाली दावत नहीं दे रहा हूँ।
चलिए बंसल जी, आप बहुत स्मार्ट हो गए आजकल, आसानी से फंसते नहीं है। तो दावत खाली पिक ऑफ द डे के तौर पर समझे, ऐसी बाकी कोई दावत देने का फिलहाल बंसल जी का इरादा है नहीं। तो एल टी फूड यानी कि दावत, ये है वो स्टॉक जहां पर खरीदारी करने की राय सतहत्तर से अस्सी रुपए के टारगेट के लिए आपके लिए। आइए कुणाल जी से भी पूछ लें उनकी पसंद का share. Sir good morning.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji, बाजार के दिशा दशा को देखते हुए बिकवाली की राय है और बेचना है एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस, जिसके चार्ट पर पहले एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना हुआ है, उसके बाद एक बुलिश बेरिश फ्लैग पैटर्न बना और बेरिश फ्लैग बनने के बाद कल हमने देखा बेरिश इंगल्फिंग कैंडल बनती हुई दिखाई दी, तो एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस को बेच करके चले। तीन सौ पिचानवे रुपए पर 395 पर स्टॉप लॉस रखना है। नीचे जो टारगेट निकलता है वो पहला 380 का और इवेंचुअल टारगेट तीन सौ बहत्तर, थ्री सेवेंटी टू तक का बनता है, तो 372 के टारगेट के लिए एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस में बिकवाली कराएं।
ओके, तो बिकवाली की कॉल आज सुबह सुबह आती है एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस की तरफ से, और एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस पर भी एक रिपोर्ट आई है आज, वो बता दूं मैं आपको लगे हाथ। और <clears throat> ये रिपोर्ट हालांकि टारगेट थोड़ा बढ़ाया है 380 से 435 गोल्डमैन ने, लेकिन मार्केट प्राइस भी 390 के आसपास है, तो कोई बहुत बड़ी अपसाइड नहीं, 10% की अपसाइड वाली रिपोर्ट आज आपके सामने। हिमांशु जी सुप्रभात, बताएं आपका pick of the day.
Good morning to you Anil ji and Deepanshu and to the entire panel. Anil ji, pick of the day है कैश सेगमेंट का स्टॉक सोना बीएलडब्ल्यू प्रिसिशन। तो यहाँ पर अनिल जी कमजोर बाजार में भी कल एक रिकॉर्ड हाई पर क्लोजिंग आते हुए नजर आई है। uh, बहुत ही स्ट्रॉन्ग कल कैंडल यहाँ पर एक बुलिश क्लोजिंग देखने को मिली है और मेरा मानना है कि ये स्टॉक यहाँ से न केवल आज बल्कि आने वाले दिनों में काफी ऊपर के लेवल दिखाने का पोटेंशियल रखता है। आठ सौ बाईस रुपए के आसपास का अनिल जी यहाँ पर क्लोज है।
कमजोर शुरुआत में अगर 810, 815 के लेवल्स पर मिलता है तो वहां पर खरीदारी करके चलें। सात सौ पचानवे का एक स्टॉप लॉस मैं यहाँ पर सुझाऊंगा और मेरा मानना है कि आठ सौ इक्यावन और आठ सौ नब्बे रुपए तक दो टारगेट्स आपको यहाँ पर सोना बी एल डब्ल्यू प्रिसिशन में आते हुए देखने को मिल सकते हैं।
लगातार सेठी साहब का भी ये पसंदीदा स्टॉक रहा है, काफ़ी निचले स्तरों से पाँच सौ छह सौ रुपये से सेठी साहब इसे लगातार रिकमेंड करते आए।
हम्म।
हिमांशु जी की भी रिकमेंडेशन लिस्ट में रहा है सोना बी एल डब्ल्यू ये खरीदारी करें। अविनाश जी गुड मॉर्निंग, बताएं सर आपकी pick of the day.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu.
Morning sir.
Anil ji, मेरी जो पिक है वो टेलीकॉम सेक्टर में है। हमको अभी भी इस लेवल पे भारती एयरटेल पसंद है। uh, हमारा मानना है कि तीसरी तिमाही कंपनी के लिए बहुत ही मजबूत आएगी और सबसे बड़ी बात, कंपनी एक वर्चुअल यू नो एक मोनोपोलिस्टिक सिचुएशन में है। हालांकि अभी वोडाफोन में भी थोड़ी बहुत ट्रैक्शन यू नो उनके यूजर्स में देखने को मिली है, लेकिन भारती एक फोकस टेलीकॉम प्लेयर है और इनके मैनेजमेंट ने अभी हाल ही में कहा है कि आगे चल के मार्च तक और एक यू नो प्राइस हाइक आने की संभावना है। इस बात पे कोई डाउट नहीं कि टेलीकॉम सेक्टर एक प्राइसिंग पावर के यू नो साइकिल में आ चुका है और हो सकता है कि आज थोड़ी सी बिकवाली हो स्टॉक में, थोड़ा सा स्टॉक यू नो गिर भी सकता है, लेकिन इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको you know buy on decline जैसी अपॉर्चुनिटी समझना चाहिए। हमको लग रहा है कि अगर साल भर का नजरिया ले तो करीबन 850, 860 का टारगेट प्राइस पॉसिबल है। एफ वाई ट्वेंटी थ्री इनके लिए बहुत ही बेहतरीन आएगा। और दूसरा जो कैश का काउंटर है अनिल जी, जो केमिकल स्पेस में काफी बज में है, वो है जीएचसीएल। इन्होंने अभी हाल ही में इनकी textile unit, home textile unit बेची है इंडो काउंट को, तो इनको करीबन 530-540 करोड़ की कैश मिलेगी। इन्होंने तमिलनाडु में भी एक ग्रीनफील्ड फैसिलिटी डालने की अभी अनाउंसमेंट की है। सोडा ऐश की कीमतें की बात करें तो पिछले 3-4 महीने में कीमतें 15-20% बढ़ी है और ये एक मोनोपोलिस्टिक प्लेयर है। दूसरा प्लेयर है टाटा केमिकल्स के बाद जो सोडा ऐश बनाता है। तो हमें लग रहा है कि इस प्राइस से जरूर खरीदना चाहिए, कम से कम 450, 460 का टारगेट प्राइस अगले 6-8 महीने में पॉसिबल है। तो ये भी एक अच्छा विकल्प है जो बाय ऑन डिक्लाइन का यू नो कैंडिडेट है।
ओके, तो जीएचसीएल एक और स्टॉक है जहां पर खरीदारी करने की राय आपके लिए कैश मार्केट के स्टॉक्स में आती हुई अविनाश जी की तरफ से, और भारती एयरटेल तो पसंद है ही, ये ध्यान में रखें। आइए हमारे साथ एक और मेहमान जुड़ चुके हैं और किरण जी हैं हमारे साथ। किरण जी गुड मॉर्निंग, बताएं सर क्या पसंद है आपको?
Anil ji very good morning, Deep morning. देखिए अनिल जी, एनआईटी लिमिटेड ये काउंटर है जहां पे आपकी नजर होनी चाहिए और बहुत ही बेहतरीन चार्ट स्ट्रक्चर से ब्रेकआउट कल के सत्र में देखने को मिला। लास्ट हाफ में जहां में मार्केट गिर रहे थे ये बिल्कुल नहीं, और ये नए हाइज पे क्लोज हो चुका है, इस, इस काउंटर का क्लोज देखने को मिला। और अगर मीडियम टर्म आउटलुक के चार्ट्स देखते हैं तो ऑल टाइम हाईज यानी ओपन ब्लू स्काई में जाने की बिल्कुल तैयारी हो रही है। ऑल टाइम हाईज 436, 37 के आसपास है, क्लोज है 433। तो मेरा मानना है कि जो मोमेंटम है स्टॉक में वो बरकरार रहना चाहिए। डिलीवरी बेस्ड बाइंग देखने को मिली है, तो मेरा मानना है कि आज अगर नीचे में मार्केट खुलता है तो ये भी स्टॉक खुल, नीचे खुलने की संभावना है। तो 425 के आसपास अगर मिलता है तो बिल्कुल बाय करके चलना चाहिए। 418, 417 के आसपास आपके स्टॉप लॉसेस होने चाहिए। और ये आज के लिए 455, 460 के टारगेट्स पर पोजिशनली मुझे लगता है कि एक नए दायरे में ये स्टॉक ट्रेड करता नजर आएगा। तो जिनके पास थोड़ा सा लंबा नजरिया लेने की पॉसिबिलिटी है उन्होंने बिल्कुल होल्ड करके चलना चाहिए। साढ़े पाँच सौ के ऊपर के टारगेट्स आपको इस स्टॉक में देखने को मिलेंगे।
ओके, तो साढ़े पाँच सौ के टारगेट के लिए खरीदारी करें। एनआईआईटी लिमिटेड लंबे समय बाद रेडार पर आए। ट्रेडिंग टारगेट्स 455, 460 के आप यहाँ पर रख सकते हैं। किरण जी की तरफ से कॉल आती हुई दिख रही है। आइए कुछ और काउंटर्स जहां पर रखनी है नजर। अविनाश जी, अपोलो हॉस्पिटल्स पर जरा राय दें। प्रमोटर की तरफ से थोड़ी बिकवाली आज के सेशन में होने वाली है, करीब सात लाख शेयर्स की बिकवाली होगी। तीन परसेंट के डिस्काउंट पर है। ऑलरेडी एक बड़ा बड़ा रनअप आ चुका है अविनाश जी, तो आज की प्रमोटर स्टेक सेल में अगर थोड़ी सी गिरावट आती है तो वापस अक्यूमुलेशन के लेवल है या फिर आप और थोड़े करेक्शन का वेट करेंगे?
Uh, मुझे लग रहा है कि दीपांशु देखिए, आज जो बिकवाली होगी उसमें कोई डाउट नहीं कि थोड़ी बहुत you know stock में गिरावट आपको देखने को मिलेगी और मेरे ख्याल से ये उन इन्वेस्टर्स के लिए एक अच्छी बात रहेगी जिनको ये स्टॉक निचले लेवल पे एक्यूमुलेट करना है। uh, मुझे लग रहा है कि नॉर्मली ओएफएस होता है तो कहीं ना कहीं स्टॉक प्राइस नेगेटिवली रिएक्ट करता है, लेकिन इनकी अगर पोजिशनिंग हॉस्पिटल स्पेस में देखें तो इनका सबसे बड़ा you know market share है। सबसे बड़ी बात इनका जो ज्योग्राफिकल रीच और उनका जो बेड की कैपेसिटी है वो बहुत ही स्ट्रांग है और हमको लग रहा है कि जिस प्रकार से अभी एपेटाइट हॉस्पिटल स्टॉक्स में देखने को मिला है, इसमें कोई डाउट नहीं कि आने वाले एक दो साल हॉस्पिटल स्पेस के लिए काफी अच्छे रहेंगे। इन्होंने काफी कैपेक्स भी किया है तो इसका बेनिफिट भी कंपनी को मिला। तो मेरे ख्याल से जिनको लंबी अवधि के लिए खरीदना है, गिरावट का एक मौका मिलता है तो जरूर you know dip में खरीद लीजिए, लेकिन definitely for a medium to long term perspective.
Hmm
Okay, तो ये है आपके लिए अपोलो हॉस्पिटल, जहां पर आज छोटी है, बड़ी नहीं है बिकवाली, पाँच एक लाख शेयर तो कोई हाँ आराम से हो जाता है, लेकिन हम्म, तो कोई ऐसी बहुत बड़ी वाली बात नहीं है।
जी। तो छोटा है, वही ज़्यादा वो प्रेशर नहीं आना चाहिए। हम्म
और स्टॉक भी पाँच हज़ार छः सौ सात सौ से गिरते गिरते पाँच हज़ार दो सौ तक आ भी चुका है, थोड़ा और गिर जाएगा आज, और क्या है।
थोड़ा करेक्ट तो हुआ है। हम्म
पिछले वाला मेरे ख्याल से पैंतालीस सौ रुपये के आसपास शायद हुआ था बड़ा ब्लॉक एक।
जी
एनीवे, आइए सुमित जी तैयार है? सुमित जी गुड मॉर्निंग, खरीदेंगे या बेचेंगे?
Good morning Anil ji, good morning Anil ji. खरीदारी करनी है। स्टॉक जो बढ़िया लग रहा है चार्ट्स के ऊपर वो है टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा ने कल एक स्ट्रॉन्ग मूव दिखाया था और ये कंटिन्यू होना चाहिए। तो टेक महिंद्रा के अंदर खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा 1630 के आसपास या 1635 के आसपास। नीचे के अंदर 1600 का स्टॉप लॉस लगाना है। ऊपर में टारगेट 1680 से लेकर 1700 तक के टारगेट टेक महिंद्रा में इमीडिएटली ट्रेडिंग के लिहाज से शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकते हैं। तो खरीदारी करनी है टेक महिंद्रा में।
बिल्कुल, तो खरीदारी करनी है टेक महिंद्रा में। थोड़े आईटी स्टॉक्स पर रखिए रुझान, अगर बाजार गिरावट दिखाता है तो डिफेंसिव वापस फोकस में आपको आते हुए दिख सकेंगे। आ, कुछ और काउंटर्स की बात करें, ग्रीन लैम, कुणाल जी इसके चार्ट पर राय दें। आ, दो से तीन साल में साढ़े नौ सौ करोड़ रुपए के निवेश का कंपनी प्लान बना रही है और प्लाईवुड का कारोबार, पार्टिकल बोर्ड का कारोबार ये बढ़ाने का प्लान है। तीसरे लैमिनेट प्लांट भी लगा रही है। चार्ट्स क्या कहती हैं सर ग्रीन ग्रीन लैम की?
देखिए दीपांशु, चार्ट बहुत ही बहुत ही स्ट्रॉन्ग चार्ट्स हैं। एक बड़ा ब्रेकआउट हमने पिछले सप्ताह स्टॉक में आता हुआ देखा। स्टॉक लाइफ टाइम हाई के लेवल्स पर ट्रेड कर रहा है और मुझे लगता है आने वाले समय में और ऊपर के लेवल्स यहां पर दिखेंगे। तो जिस तरह की योजनाएं हैं कंपनी की, मुझे लगता है उसी तरह के चार्ट पैटर्न्स हैं और यहां पर बहुत मुमकिन है कि आपको 2300 2400 के लेवल्स देखने को मिले। तो ग्रीन लैम्प में जिनका निवेश है बिल्कुल निवेशित रहने की मेरी राय।
तो ये है आपके लिए ग्रीन लैम्प जिस पर आपको रखनी है नजर। इरकॉन, हिमांशु जी जरा इसके चार्ट पर राय दें, थोड़ा स्लो मूवर है बट एक 1100 करोड़ के ऑर्डर के लिए सबसे लोएस्ट बिड इन्होंने लगाई है। थोड़ा रेलवे स्टॉक्स में हमने पिछले कुछ समय में रोटेशन देखा, हालांकि कल सुस्त था काउंटर। कोई राय इरकॉन के चार्ट पर?
जी देखिए, स्लोप जो चार्ट का है वो पॉजिटिव है, जिसका मतलब ये है कि लगातार ग्रेजुअली यहाँ पर जो लोज है वो हायर बनते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन सस्टेनेबली हायर हाई यहाँ पर अभी तक बनता हुआ नजर नहीं आया। तो फॉर द टाइम बीइंग मुझे लगता है कि स्टॉक में बना रहा जा सकता है अगर किसी के पास एग्जिस्टिंग पोजीशंस हैं। चवालीस रुपए के नीचे का मैं एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस सुझाऊंगा जब तक वो ये स्टॉक इसके ऊपर बना हुआ है। यहाँ पर जो व्यू है वो पॉजिटिव है, लेकिन मोमेंटम इस स्टॉक में दीपांशु जी तभी बनेगा जब ये स्टॉक एक बार पचास या इक्यावन रुपए के ऊपर सस्टेन करना शुरू करेगा और उसके बाद यहाँ पर एक अच्छा मूव, एक बिल्डअप होता हुआ नजर आ सकता है। फिलहाल होल्ड करें चवालीस के ऊपर, लेकिन इक्यावन रुपए के ऊपर यहाँ पर मोमेंटम में पिकअप होता हुआ नजर आएगा।
ओके, तो रखते हैं नजर इरकॉन पर, देखते हैं आज कैसा एक्शन दिखाएगा। वी गार्ड बंसल जी इसके चार्ट पर राय दें, 20 तारीख को इनकी बोर्ड बैठक है और कुछ स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट्स पर विचार करने वाले, इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। वी गार्ड पर कोई राय बंसल जी?
देखिए दीपांशु, टेक्निकली साइडवेज है, सपोर्ट के पास ट्रेड कर रहा है। 230, 231 एक अहम सपोर्ट है, तो जिनके पास है होल्ड करें, जो बाय करना चाहते हैं 230 के नीचे के स्टॉप लॉस के साथ बाय करना चाहिए। लगता नहीं है 230 के नीचे जाएगा और ऊपर में शॉर्ट टर्म टारगेट्स 247, 250 के बैठते हैं।
ओके, 247, 250 के शॉर्ट टर्म टारगेट्स हैं, नजर रखते हैं वी गार्ड पर। अविनाश जी, ये जो श्रीराम ग्रुप की रिस्ट्रक्चरिंग की खबर आई है कल, कैसे देखते हैं सर श्रीराम सिटी यूनियन और श्रीराम ट्रांसपोर्ट को, एंड मोर इंपॉर्टेंटली पीरामल पर क्या राय बनती है? इनकी भी सब्सटैंशियल होल्डिंग है और थोड़ा एग्जिट अगर करना चाहें या मोनेटाइज करना चाहें तो आसानी रहेगी, क्या राय बनती है सर इस पर?
नहीं, आई थिंक दीपांशु, ये जो पूरी डील हुई है, मुझे लग रहा है कि देखिए Shriram transport, Shriram city union का जो मर्जर है, इसका बेनिफिट uh, मेरे ख्याल से थोड़ा सा मीडियम टर्म में ही आएगा, इमीडिएटली नहीं आएगा। दूसरी बात, uh, मैं समझता हूँ कि पिरामल के लिए अच्छी बात है क्योंकि वो अपना स्टेक uh, अच्छी तरह से मोनेटाइज कर सकते हैं। तो ये पूरी डील में मुझे लग रहा है कि पिरामल को ज्यादा फायदा होना चाहिए at least in the very near term. लेकिन लॉन्गर टर्म में मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं size of the balance sheet, asset quality और जो ग्रोथ ऑफ द बिजनेस है, ये आपको शायद एफ वाई ट्वेंटी थ्री के बाद श्रीराम ट्रांसपोर्ट को के में देखना, देखने को मिलेगा। तो शॉर्ट टर्म में हो सकता है कि स्टॉक में कोई बड़ी बढ़त आए नहीं, लेकिन definitely you know both entities merge होने के बाद you know जो लिस्ट होगी तो मेरे ख्याल से इसमें पिरामल एंटरप्राइजेस को ज्यादा फायदा होना चाहिए। तो मेरे ख्याल से जिनके पास है वो होल्ड करे, uh, ये मर्जर होने के लिए थोड़ा सा समय जरूर लगेगा, बट डेफिनेटली पिरामल एंटरप्राइजेस में एक निवेश का मौका बन सकता है।
ओके, तो पीरामल एंटरप्राइजेस पर निवेश का मौका है। किरण जी जरा चार्ट पर भी राय दें एक बार पीरामल पर। आ, कल अच्छे मोमेंटम में था सर, आज कैरी फॉरवर्ड हो सकता है मोमेंटम या फिर बाजार का मूड माहौल थोड़ा इंपैक्ट करेगा इसे भी?
थोड़ा सा स्पेकुलेटिव काउंटर है और जिस तरीके से मोमेंटम मार्केट के डायरेक्शन में नॉर्मली होता है तो थोड़ा सा नीचे आ सकता है, पर नीचे में आपको बाइंग देखने को मिलेगी। मुझे लगता है अगर 2680 के आसपास मिल जाता है तो बिल्कुल बाय करने की सलाह होगी। वापस एक बार 27 880, 2800 के लेवल्स टेस्ट होंगे और जो पिछले जो टॉप्स है उनके अगर ट्रेंड लाइन ज्वाइन करते हैं तो वो लगभग 2800 के आसपास ही आती है। तो अगर 2800 के ऊपर की क्लोजिंग मिलती है तो एक नए दायरे में ट्रेड करता नजर आएगा ये काउंटर।
ओके, तो 2800 अब एक आ, आ, अहम लेवल हो जाता है जो अगर ये काउंटर क्रॉस करता है तो आपको अच्छी गेंस दिखा सकेगा। कैमलिन फाइन साइंसेज लंबे समय से इस पर भी चर्चा नहीं हुई है। सुमित जी कोई राय? एसबीआई म्यूचुअल फंड ने 10 दिसंबर को करीब डेढ़ लाख शेयर्स बेचे हैं इसके, क्या राय है इस पर?
दीपांशु, कैमलिन के अंदर एक अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला है। पिछले दो तीन महीने से स्टॉक ऊपरी लेवल से गिरावट ही दिखा रहा है। तो मेरे को लग रहा है कि कोई पुल बैक बाउंस बैक आएगा तो एक बार एग्जिट करे, क्योंकि कोई खास तेजी का ट्रेंड दिख नहीं रहा स्टॉक के अंदर। बाउंस बैक पुल बैक जरूर देखने को मिल सकता है, जिसके अंदर स्टॉक ऊपर में 150 से 160 रुपए तक का मूव दिखा सकता है, बट एक बार फ्रेश खरीदारी अवॉइड करने का सलाह रहेगा।
ओके, तो ये है आपके लिए राय कैमलिन फाइन केमिकल्स। अच्छे रनअप के बाद दो सौ रुपये के पार भी निकला था और अब वहाँ से धीमे धीमे यहाँ पर करेक्शन दिखाता हुआ सौ रुपये के आसपास एसआईपी स्टॉक में हम हमने इसे रिकमेंड भी किया था, वहाँ से बढ़िया मजबूती हुई।
जी करेक्ट हो गया।
आइए अब करते हैं शुरुआत फर्स्ट एड की हेडलाइंस के साथ।